उदयपुर में एक सरकारी अधिकारी और उनकी बेटी और नवासे का देर रात को अपहरण कर लिया गया। रास्ते में उनको गाड़ी से उतारकर अधिकारी की चाकू घोंपकर हत्या कर दी गई। वारदात का पता चलते ही पुलिस प्रशासन में हड़कंप मच गया। पुलिस के आला अधिकारी मौके पर पहुंचे। पुलिस मामले की जांच में जुटी है। उदयपुर में आबकारी विभाग में ऑफिस सुपरिटेंडेंट यशवंत शर्मा पुत्र प्रताप नारायण शर्मा निवासी शांतिनगर सेक्टर तीन अपनी बेटी नेहा शर्मा और पांच साल के नवासे रिहान के साथ अहमदाबाद से रात एक बजे उदयपुर पहुंचे थे। यहां वे उदयपुर बस अड्डे पर उतरे तो कोई ऑटो नहीं मिला। तभी एक वैन I जिसमें चार युवक सवार थे। उन्होंने यशवंत से पूछा कि आपको नाथद्वारा जाना है क्या? यशवंत ने कहा कि नहीं, हमें सेक्टर तीन जाना है। इस पर वैन ड्राइवर ने कहा कि हम सेक्टर छह की तरफ जा रहे हैं, आपको रास्ते में छोड़ देंगे, आप बैठ जाइए। इस पर यशवंत नेहा रिहान के साथ वैन में सवार हो गए। रास्ते में वैन गलत रास्ते पर जाने लगी तो यशवंत ने उन्हें टोका। विरोध करने पर उन्होंने वैन रोकी और तीनों को बाहर निकाल दिया। बाहर निकालते ही बदमाशों ने चाकू निकाल लिया और यशवंत को घोंप दिया। चाकू के वार से यशवंत वहीं गिर गए। पुलिस के अनुसार बदमाशों ने उनका पर्स और मोबाइल छीना नहीं, साथ ही बदमाशों ने नेहा के गहने भी नहीं उतरवाए, ना ही किसी तरह की कोई और बात सामने आई। नेहा ने पुलिस को बताया कि उसका ससुराल जबलपुर में है। कुछ समय पहले उसका एक्सीडेंट हो गया था। कुछ दिन इलाज के बाद नेहा उदयपुर आ गई थी और रेस्ट कर रही थी। उसका अहमदाबाद में किसी डॉक्टर के यहां इलाज चल रहा था। वे नेहा को उदयपुर में डॉक्टर को दिखाकर रात को लौटे थे। पुलिस मामले की सभी एंगल से जांच कर रही है। हालांकि पुलिस रंजिश से भी इंकार नहीं कर रही। पुलिस रास्ते में लगे सी सी टी वी कैमरों को खंगाल रही है। साथ ही बस स्टैंड पर भी पूछताछ की जा रही है।